NDA 1 2024 का क्या Cut off होगा? ये एक सवाल लगभग पाँच लाख एस्पिरेंट्स के जहन में गूंज रहा है जिन्होंने 21 अप्रैल 2024 को NDA का इम्तिहान दिया है। एस्पिरेंट्स नमस्कार, स्वागत है आप सबका trishul defence academy के यूट्यूब चैनल पे। आज मैं अभिनव मेहरोत्रा बात करूंगा NDA 1 2024 के Cut off के बारे में। Cut off तीन फैक्टर्स पे निर्भर करता है। पहला, नंबर ऑफ सीट्स कितनी है। दूसरा, उस सीट्स के अगेंस्ट कितने कैंडिडेट्स ने ये पेपर दिया है, और तीसरा, पेपर का डिफिकल्टी लेवल क्या है। NDA 1 2023, NDA 2 2023 में जो Cut off था वो लगभग 300 मार्क्स का था। जी, NDA 1 2023 में 300 मार्क्स, NDA 2 2023 में 292 मार्क्स। एस्पिरेंट्स, जब मैं ये शब्द Cut off बोलता हूं तो Cut off में दो चीज़ें आती हैं, एक ओवरऑल स्कोर, एक Sectional Cut-Off. यूपीएससी के आदेश अनुसार दो सेक्शंस हैं, मैथ्स एंड गैट। दोनों सेक्शन में 25-25% करना पेपर का ज़रूरी है। ये एक एवरेज Sectional Cut-Off रखा गया है। वहीं ओवरऑल Cut off वो Cut off होता है जिस मार्क्स पे आप रिटन क्वालिफाइड कहलाते हो। अगर आप NDA 1 2023 की बात करो तो मैं पुनः दोहरा रहा हूँ, NDA 1 2023 में जो Cut off था वो 301 मार्क्स था और Sectional Cut-Off 25% था। NDA 2 2023 में ओवरऑल Cut off 292 मार्क्स का था और Sectional Cut-Off वही 25%। इस बार 21 अप्रैल 2024 एक नया ट्रेंड देखने को मिला। मैथ्स का पेपर अपने आप में अच्छा खासा डिफिकल्ट पेपर था। जी, जनरली यूपीएससी एवरेज कर देता है, कुछ सेक्शन इजी करता है, कुछ सेक्शन टफ करता है, कुछ सेक्शन मॉडरेट करता है, लेकिन मैथ्स के पेपर में ज़्यादातर सेक्शंस को टफ देखते हुए मैथ्स का पेपर काफ़ी टफ था। यहाँ तक कि कुछ कैंडिडेट्स ये भी कह रहे थे कि कैलकुलस के क्वेश्चंस तो बिल्कुल जेई लेवल के आ गए, बिल्कुल जेई के लेवल के कैलकुलस के क्वेश्चंस देखने को मिले। वहीं गैट में फिजिक्स का पेपर न्यूमेरिकल बेस्ड पेपर हो गया। आज तक, आज तक के इतिहास में नेशनल डिफेंस एकेडमी में फिजिक्स में न्यूमेरिकल्स बड़े डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड होते थे, कभी कोई अलग टाइप का न्यूमेरिकल या हार्ड कोर न्यूमेरिकल्स नहीं पूछते थे। लेकिन इस बार का physics paper was more of numerical based paper.
हिस्ट्री जो कि जनरली इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल से लोगों को पढ़ाई जाती है और मॉडर्न हिस्ट्री कवर की जाती है, इस बार पेपर में देखने को मिला कि एंशिएंट हिस्ट्री से भी है, मेडुअल हिस्ट्री से भी है, मॉडर्न हिस्ट्री से भी है। इस बार करंट अफेयर्स डायरेक्ट करके आसान कर दिया गया और सब्जेक्ट्स को डिफिकल्ट कर दिया गया, क्योंकि पिछले दो तीन बार से लगातार current affairs, current affairs, current affairs हर एजुकेटर कह रहा था। तो यूपीएससी ने भी कहा कि चलो जी गुगली देते हैं, और करंट अफेयर्स तो आसान कर दिया और सब्जेक्ट्स की पढ़ाई डिफिकल्ट कर दी। तो एस्पिरेंट्स ओवरऑल पेपर का डिफिकल्टी लेवल देखते हुए, ओवरऑल नंबर ऑफ सीट्स देखते हुए, जो कट ऑफ है it should be between 280 to 285 marks. जी ये कट ऑफ है और sectional cut off won't be more than 20%। याद रखिएगा, जितना डिफिकल्ट पेपर उतना कट ऑफ कम। और क्योंकि NDA 1 2024 का गैट पेपर का मैथ्स पेपर अपने आप में डिफिकल्ट पेपर था, इसलिए टीम trishul defence academy का अनुमान है जो कट ऑफ है वो 280 से 285 जाएगी और जो Sectional Cut-Off है वो लगभग 20% का रहेगा। 30 दिन से 45 दिन के अंतर्गत आपका रिजल्ट आ जाएगा और इस 30 दिन से 45 दिन में आपको पता चल जाएगा एग्जैक्ट कितना कट ऑफ गया, क्या पोजीशन रही। बने रहिएगा trishul defence academy के साथ। जल्द ही हम एक वीडियो ला रहे हैं जिसमें हम बात करेंगे latest changes seen in NDA 1 2024। जी हाँ, क्या नया ट्रेंड NDA ने स्टार्ट किया है NDA 1 2024 ऑनवर्ड्स। इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, बने रहिएगा trishul defence academy के साथ। Thank you, जय हिंद।
अब डिफेंस एग्जाम क्रैक करना हुआ और भी आसान। trishul defence academy लेकर आए हैं बिल्कुल ही एडवांस लर्निंग ऐप। तो आज ही ज्वाइन करें और स्टार्ट करें अपनी ऑनलाइन क्लासेस।